नमस्कार, मैं हूँ अक्षिता सहाय और आप देख रहे हैं टीडी न्यूस पर टीडी एंटेटेइन्मेंट और टीडी एंटेइन्मेंट में मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागर करती हूँ आज मैं आपके समक्ष एक बहुत खास शक्स के बारे में बात करने जा रही हूँ जिनकी आज के दिन ही पुन्यत थी है आज उन्हें एक साल हो गया इस दुनिया से गईव है और वो कोई नहीं वो है शिशान सेंग राजपूत क्योंकि एक बिहारी है वो अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन उनकी फैन्स और उनसे प्यार करने वाले लोग उन्हें नहीं मूल पा है उन्हें आज तक याद किया जाता है उनके फैन्स त्वारा आज के दिन बहुत सारे उनके सेलेबिटी फ्रेंस और फैन्स ने अपने इंस्टेग्राम और अपने सोशल मीडिया के त्रू उन पे बहुत सारा प्यार दिखाया है उनकी दोस्त या पता नहीं कौन रिया चकुरवर्ती ने अपने इंस्टेग्राम के तरू एक बहुत दिल छूने वाला पोस्त सुषान सिंग राजपूत के लिए शेयर किया जो सहिए में हमारे दिल को छूग गया és में दिखा दिल रिया कि क्या हाला थे शशान सिंग राजपूत के जाने के बार उनका ये कहना है कि वो उन्हें रोज मिस करती हैं और वो जिन्दगी जीना भूल गई है क्यूंकि उन्हें जिन्दगी जीना शशान्त ने सिखाया उन्हें फिजिक्स से और उनके लाइफ में प्यार करना शुशान्त ने सिखाया है तो कुछ बहुत बहतरीन बातें उन्हें शुशान्त के बारे में लिखी जो हमें बहुत खास लगी वैसे ही उनकी एक और को स्टार उनके एक फिल्म में रह चुकी भूमी पेंडेकर ने भी शुशान्त सिंग के लिए एक बहुत प्यारा सा पोस्ट शेर किया उन्होंने उसमें लिखा कि मेरे दोस्त ने हमेशा एक जागरुपता रहती थी और वो हमेशा हर चीज को जानने के लिए उक्सुक रहता था वो सारे लोग्स उनके बॉलिवुड में उनके बारे में कुछ-कुछ लिखा अपने इंस्ट्रिग्राम के थो उनके फैंस भी काफी एमोशनल है और शुषान सुरिंग राजपूत ने बॉलिवुड में अकेले ही बहुत खास मुकाम बनाया था वो एक सीरियल आक्टर थे लेकिन उसके बाद उनने बॉलिवुड में एंट्री की काई पोचे से जो काफी अच्छा काम किया और उनके काम को सब में काफी सराया उसके बाद बॉलिवुड में तो उनकी कई फिर्में आने लगी और वो काफी अच्छा काम करने लगे लेकिन पिछले साल कुछ हुआ जिससे कारण उन्होंने अपनी चान देदी ससाइट के थ्रू चान सिंग राजपूत एक ऐसे वेक्ति हैं जिनने भूल कर भी नहीं भूला जाता कि वो जितने अच्छे अभी लेता हैं उससे भी कई जादा अच्छे इंसान थे वो हमेशा ही लोगों की मदद करते थे सबको पॉजिटिव करते रहते थे और एक बहुत उक्सुक और अच्छे इंसान थे अब वो अपने कोस्टार के बहुत अच्छे मित्र थे वो अच्छे से सबसे बात करते थे सबकी मदद करते थे भले आज हमारे बीच नहीं है लेकिन उनका काम जोनोंने यहाँ अभी हम लोगे समक्ष छोड कर गए है वो काम इतना अच्छा है कि उसे हम बस देख के उनको याद कर सकते हैं कि वो अपने काम में अब तक जिंदा है उनकी बहतरीन फिल्में हमें हर वक्त हमारे आख में अज टीडी एंटेटीन्मेंट में बस एतना ही हम आपसे मिलेंगे कल फिर से एक न्यू बॉलिवोड अपडेट की साथ तब तक के लिए हमें दीजे इजाज़त अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगो तो इस वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंसें राम एक साथ श तक की सो मुच वाची